हैलो फ्रेंड्स वेलकम आपके अपने यूटूब चैनल में तो फ्रेंड्स आपने जो टाइटल और थमनेल में देखा कि रेविट फार्मिंग के सालवर के अंदर ये फारम बंद हो जाते हैं सालवर भी नहीं टिक पाते हैं फ्रेंड्स उसका क्या रिजन रहता है और क्यों फ्रेंड्स साल बर पहले ही कई फारम तो 6 महिने के इंदर ही बंद होगे साल बर तो मैंने बहुत ज्यादा बता दी है तो ऐसा होने का कौन सा कारण है कौन से दो तीन बहुत बड़े कारण है जिनके वज़े से ऐसा सब कुछ होता है और फार्मर को बहुत ज़्यादा नुकसान लगता है लोस लगता है तो फ्रेंट्स सबसे बड़ा कारण तो यह ही है कि फ्रेंट्स देखो अगर आप गलत कंपनी का चूज करते हो बिना कुछ सोचे स फ्रेंट्स खिलाने पिलाने का खर्चा बहुत जाता है और आपको रख रखाओ करने का तो फ्रेंट्स आप कितने एक दिन मेनेज कर पाओगे तो फ्रेंट्स अगर दो-तीन महीने अगर कंपनी ले माल नहीं उठाया तो फ्रेंट्स बंद वो नहीं भो नहीं Not Pas और दूसरा बहुत बड़ा कारण है जो लोगों के साथ में देखतर होता है फ्रेंड्स यह काम एक ऐसा है जो फ्रेंड्स आप खुद पूरी नोलेज लेके और प्रोपर खुद इसको खुद को ही करना पड़ेगा जो भी है सब कुछ आपको मेनेज करना पड़ेगा आप इस दूसरे के बर三 इसकाम को करनेश क्यों कि मैं जैसे एक लड़का रख लेता हूं या किसी को या सिद्ध तरीके से मतलब दूसरे के बरोंसे यह काम हो क्amar नहीं सकता छब तक आप खुद की मेहनत खुद का एफट नहीं लगा हो गई तब तक फ्रेंट्स इस काम को आप कर नहीं सकते क्योंकि टाइम पर मेटिंग करवाना बहुत जरूरी होता है अगर टाइम पर मेटिंग नहीं करवाइब तो फ्रेंड्स आप अगर पैटालीस दिल में एक फिमेल में माल उठाती है नहीं उठाती है सारे डोकुमेंट कमपनी के देख के बहुत सोच समझगे कमपनी चूज करें और कमपनी चूज करने के बाद में फ्रेंट्स आप पूरे एफट के साथ पूरी मेहनत के साथ लगन के साथ में इस काम को करे तो फ्रेंड्स प्रोफिट बहुत अच्छा खासा प्रोफिट आप कमा सकते हो महीने के लाखों में कमा सकते हो